हाँ जी, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का chai aur Code में और हमारी एक और नई प्लेलिस्ट के launch में, जो कि प्रोजेक्ट फोकस्ड है हमारे NextJS के ऊपर। सबसे पहले और सबसे ज़रूरी बात, इस वीडियो का कमेंट टारगेट, हाँ जी, एक हज़ार कमेंट, हन पूरे के पूरे thousand comment within twenty four hours. मुझे पता है आप लोग कंप्लीट करवाई दोगे। और ये हमारा सेकंड प्रोजेक्ट है NextJS का। देखिए, इससे पहले मैं आपको थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट दे दूं। मैंने इस चैनल पे ऑलरेडी javascript, react ये सब प्रोजेक्ट्स वगैरह कंप्लीट करा दिए थे। फिर आप लोगों ने कहा कि NextJS सीखने का मन है, तो हमने कहा ठीक है, बिल्कुल सिखा देते हैं। तो जो पूरा NextJS सीखने का प्रोसेस है वो मैंने बड़ा ग्रेजुअली रखा कि जो react से आया है, थोड़ा बहुत बेसिक्स है, वो थोड़ा यूआई वगैरह कर ले, थोड़ा राउटिंग के बारे में हल्का फुल्का बेसिक्स एक टच ले ले कि NextJS किस तरह से होता है। ये जो सेकंड प्रोजेक्ट है ये उसका सेकंड ग्रेजुअल इंप्रूवमेंट है। अब ऐसा नहीं है कि इसके लिए आपको फर्स्ट प्रोजेक्ट देखना ज़रूरी है, ऐसा कुछ नहीं है। इस प्रोजेक्ट में मैं बेसिक ओवरव्यू देता जाऊंगा, तो आप डायरेक्टली भी इस प्रोजेक्ट को देख सकते हो, लेकिन ये प्रोजेक्ट थोड़ा सा इंटरमीडिएट होगा। फर्स्ट प्रोजेक्ट में हमने सिर्फ और सिर्फ यूआई पे, कंपोनेंट डिजाइनिंग पे और हल्का फुल्का राउटिंग पे काम किया था, बस और कुछ नहीं किया था। अच्छा, एक ब्रशअप फेमिलियर हो जाए। ये जो प्रोजेक्ट है इंटरमीडिएट है। इस प्रोजेक्ट के अंदर आप देखोगे कि कैसे फुल स्टैक एप्लीकेशंस बनती है NextJS को यूज़ करके, और कुछ हिडन फीचर्स के बारे में भी बात करेंगे NextJS के, कुछ स्पेशल राउटिंग कैसे की जाती है, क्यों NextJS इतना पावरफुल है, कैसे एज रन टाइम होता है और किसकी वजह से थोड़ा सा एक फंडामेंटल जो मिस कर देते हैं वो क्यों मिस कर देते हैं और उससे क्या इम्पैक्ट आता है प्रोडक्शन के ऊपर, क्योंकि जो थर्ड ऐप होगी हमारी वो एकदम प्रोडक्शन ग्रेड है, आ, लेकिन यहाँ पे कुछ चीज़ें हम जानबूझ के मिस करेंगे और उनको फिर लास्ट में डिस्कस करेंगे कि अच्छा ये चीज़ तो हम सोचना ही भूल गए थे, आ, ये चीज़ तो मिस हो गई हमसे, इसमें हमने NextJS की पावर का यूज़ नहीं करा, वो सब हम देखेंगे। ओके, तो उम्मीद है आप सभी ने कमेंट कर दिया होगा। अब आपको मैं छोटा सा एक ग्लिम्प दिखा दूं कि हम क्या बनाने वाले हैं और कैसे कैसे वो चीज़ें काम करेगी। काफ़ी कुछ कॉन्सेप्ट आप सीखोगे इसके अंदर, बैक एंड के भी, फ्रंट एंड के भी और वो सब भी। तो आपको दिखाते हैं पहले तो प्रोजेक्ट कि हम क्या बनाने वाले हैं। अब आप में से कुछ कहेंगे अरे ये तो बहुत ही बेसिक है दिखने में, लेकिन जो चीज़ें आप इसके साथ सीखोगे बिहाइंड द सीन में वो आपके नेक्स्ट प्रोजेक्ट में इतनी ज़्यादा काम आएगी, क्योंकि नेक्स्ट जो प्रोजेक्ट है वो एकदम प्रोडक्शन ग्रेड है, अभी भी ऑलरेडी होस्टेड है और with in like one day हमने रियल वर्ल्ड हज़ार यूज़र उस एप्लीकेशन में कंप्लीट कर दिए थे विद इन वन डे। बट उसके बाद मैंने उस एप्लीकेशन को होल्ड कर दिया कि नहीं, हमारा गोल इसको स्केल करना नहीं है, बस टेस्ट करना था, तो हमने कर लिया, वो बाद में बताएंगे। तो सबसे पहली चीज़ साइन अप पेज है हमारे पास में। तो साइन अप पेज पे आप जाएंगे तो यहाँ पे आप यूज़र नेम, ईमेल और पासवर्ड सीधा ले सकते हैं। तो जैसे सपोज करिए मैं यहाँ पे लेता हूँ चाय और नेक्स्ट, ये हमारा यूज़र नेम है, इसको हम दे देते हैं chai at the rate Hitesh dot A I. ये ईमेल एग्जिस्ट नहीं करता है बट ठीक है। One two three four five six seven eight दोबारा से लिख देता हूँ one two three four five six seven eight, ये हमारा बेसिक पासवर्ड है। अब आप इससे बेसिक साइन अप कर सकेंगे। अब इस प्रोजेक्ट में आप थोड़ी थोड़ी मिस्टेक देखिएगा, क्योंकि इस प्रोजेक्ट में मिस्टेक्स भी हैं, असाइनमेंट्स भी हैं जो आपको इमीडिएटली नोटिस हो जाएंगे, और उसके बाद आपको एक थोड़ा सा क्या खुद को काम करने के लिए भी कुछ टास्क मिलने चाहिए ना। तो गौर से देखिएगा, साइन अप चेंज होता है, लेकिन ये जो फॉर्म है वो किस तरह से बिहेव करता है देखिएगा। साइन अप मैंने क्लिक करा, प्रोसेसिंग आ रहा है, प्रोसेसिंग कंप्लीट हो गई है, मैं रीडायरेक्ट कहीं नहीं हुआ हूँ, मेरा फॉर्म भी पूरा क्लियर नहीं हुआ है, लेकिन ये थोड़े से टास्क है ना, हमें करने पड़ेंगे। उसके बाद हमारा लॉगिन पेज, अब लॉगिन पेज पे आ सकते हैं। ईमेल हमारा, तो ईमेल है हमारा chai at the rate Hitesh dot A I और password one two three four five six seven eight. अब यहाँ पे गौर से नोटिस करिएगा कि आप लॉगिन पे जैसे ही जाते हैं, लॉगिन क्लिक here, processing आ रहा है यहाँ पे, और उसके बाद प्रोसेसिंग के बाद हमारा देखिए यहाँ पे लॉगिन ईमेल प्रोसेसिंग कुछ भी नहीं हो रहा है। दोबारा से लॉगिन पे क्लिक करते हैं, प्रोसेसिंग लॉगिन कुछ भी नहीं हो रहा है। तो ये क्या इशू है, किस तरह से ये प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व कैसे करते हैं वो भी हम देखेंगे कि कोई एरर भी नहीं आ रही है, कुछ भी सॉल्व भी नहीं हो रहा है। वापस से लॉगिन कुछ नहीं हो रहा है। चलिए अब मैं क्या करता हूँ, एक और चीज़ दिखाता हूँ। साइन अप में दोबारा से हम देखेंगे कि क्या हो रहा है। देखिए इसको मैं बोलता हूँ वन, और ईमेल जो है इस बार one at the rate Gmail dot com और पासवर्ड लेते हैं one two three four five six, ठीक है। साइन अप करते हैं दोबारा से। एक इंपॉर्टेंट चीज़ नोटिस करिएगा, साइन अप प्रोसेसिंग हमारी हो रही है अभी भी, और प्रोसेसिंग हुई। अब की बार मैं रीडायरेक्ट हुआ हूँ, वो भी हम देखेंगे। अच्छा, वापस से आते हैं ईमेल पे, one at the rate Gmail dot com और one two three four five six. अब ये जो छोटी छोटी चीज़ें हैं ना, इन पे हम बहुत अच्छा डिस्कशन करेंगे। इसको लॉगिन करता हूँ वापस से। अब की बार लॉगिन हो गया। पिछली बार लॉगिन क्यों नहीं हुआ था, कोई एरर मैसेज क्यों नहीं मुझे दिखाई दिया, सब पे चर्चा होगी। प्रोफाइल पे आ रहा है यहाँ पे नथिंग, ये तो खैर हार्ड कोडेड है, नथिंग इसका कुछ नहीं है। जैसे ही आप गेट यूजर डिटेल्स पे क्लिक करेंगे, उसके बाद हमारे को यहाँ पे नथिंग की जगह एक आईडी दिखाई देती है। ये यूज़र की मोंगोडीबी की आईडी है, तो ऑब्वियसली बात है मोंगोडीबी यूज़ हो ही रहा है, उसमें कोई चिंता वाली बात नहीं है। अब इंटरेस्टिंगली बात यह है कि जब मैं इसको लॉग आउट कर देता हूँ तो ऑब्वियसली बात है आप लॉगिन पेज पे हो जाते हैं, लेकिन मैं डायरेक्ट जाना चाहूँ कि मैं प्रोफाइल पे जाना चाहता हूँ लॉग आउट के बाद, तो मैं प्रोफाइल की जगह नहीं जा पाता हूँ और रीडायरेक्ट हो जाता हूँ। I think मैंने एल प्रोफाइल लिख दिया गलती से, बट रीडायरेक्ट हो जाता है। तो प्रोफाइल पे जाना चाहता हूँ तो मैं नहीं जा पा रहा, तो ऑब्वियसली बात है मिडल वेयर्स वगैरह भी हम काम में ले रहे हैं। एक ज़रूरी चीज़, हमने छोटी छोटी मिस्टेक्स तो वो एरर्स की वो सब तो कर ही रखी है, प्रोसेसिंग हो रहा है, फॉर्म क्लीन नहीं हो रहा, वो सब पे भी चर्चा करेंगे कि प्रोडक्शन में कैसे हम चीज़ों को चेंज करते हैं। एक इंटरेस्टिंग चीज़ और है कि ये जो पूरा प्रोसेस है इसके अंदर हम फॉरगॉट पासवर्ड भी हम करेंगे और यूज़र वेरिफिकेशन भी करेंगे। तो हमें देखना पड़ेगा कि जब प्रोडक्शन में आप एप्लीकेशन बनाते हो, टेस्टिंग करते हो, तो किस तरह से हम डायरेक्ट जीमेल वगैरह यूज़ नहीं करते। ऐसी बहुत सारी सर्विसेज है, एक मैंने यूज़ करी है, कोई स्पॉन्सर्ड नहीं है, बट हाँ इस तरह इसको यूज़ करते हैं सभी प्रोडक्शन में, तो मैंने भी यूज़ कर रखा है। बाय द वे आप चाहो तो कोई और भी यूज़ कर सकते हो, हमें इससे कोई लेने देना नहीं है। uh, बात यह है इंपॉर्टेंट कि किस तरह से वेरिफिकेशन ईमेल सेंड किए जाते हैं। अभी डेटाबेस में इस यूज़र का जो स्टेटस है वो नॉट वेरीफाइड है, ईमेल पे आपने देखा होगा आपके पास भी ईमेल आते हैं और अच्छे भी आते हैं जब बटन पे क्लिक करते हैं प्रोसेसिंग होती है। तो ईमेल्स में किन किन चीज़ों का ध्यान रखा जाता है, क्योंकि ये जो ईमेल होते हैं ना ये अपने आप में भी एक बार आपके लिंक्स वगैरह को प्रोसेस करते हैं, बिहाइंड द सीन विजिट करते हैं, तो उन चीज़ों का कैसे ध्यान रखा जाता है। अब ये जो ईमेल हम भेज रहे हैं यहाँ पे हमने कर रखी है जानबूझ के एक मिस्टेक। अब मिस्टेक क्या है कि जैसे मैं इसको कॉपी करूँगा, सपोज करिए ये आप यूज़र पे जाते हैं, कॉपी करते हैं, ये वेरिफिकेशन है, खैर ऑलरेडी हो रखा है, बट यहाँ पे जैसे आप जाके इसको एंटर करेंगे तो आप देखेंगे कि वेरीफाई के बाद की जितनी चीज़ है ना वो सब गायब हो गई और हमारे पास टोकन में आ नहीं रही है। क्यों नहीं आ रही है? क्या ये करना सही था, नहीं था? हमने क्या करा, मोंगोडीबी का पूरा का पूरा एक आईडी लिया और उसको एज इट इज़ यहाँ पे पास कर दिया। क्या वो ठीक अप्रोच थी? क्या कोई और बेहतर मेरे को आईडीज़ लेने चाहिए थे? अगर यूआरएल से सारे गायब हो गई तो क्यों गायब हो गए? और अगर ऐसी चीज़ है तो मुझे क्या-क्या चीज़ों का प्रोडक्शन में ध्यान रखना चाहिए? आ, ये सारी चीज़ें हम करेंगे। जो मैकेनिज्म है वेरीफाई यूज़र का और फॉरगॉट पासवर्ड का ऑलमोस्ट एग्जैक्टली सेम है, उस पर भी हम चर्चा करेंगे कि किस तरह से ये किए जाते हैं, यूज़र को वेरीफाई किया जाता है या फॉरगॉट पासवर्ड का मैकेनिज्म किस तरह से देखा जाता है, वो सब भी हम बात करेंगे। तो ये है पूरी की पूरी एप्लीकेशन। छोटे छोटे बग्स वगैरह वो मैं आपको उसी टाइम पे बताता जाऊंगा, आपके लिए टू डूज मार्क करता जाऊंगा ताकि आप उनको फिक्स करते जाएं। हाँ जी, ध्यान से देखनी पड़ेगी सीरीज़ क्योंकि काफ़ी चैलेंजिंग है। और सिर्फ ऐसा नहीं है कि बस मैंने सब कुछ कर दिया आप आराम से बैठ के देख रहे हैं, आपको भी थोड़ा सा चैलेंज किया जाएगा और आप भी देखेंगे। बहुत सारी चीज़ें और भी बात करनी है कि डेटाबेस कनेक्शन के टाइम कैसे ध्यान रखना चाहिए, कैसे यूज़र मॉडल हम इस एप्लीकेशन का डिज़ाइन करेंगे, ये प्रॉब्लम्स क्यों आ रही है, ये बग्स क्यों आ रहे हैं, क्योंकि जानबूझ के बहुत बग्स है इस एप्लीकेशन में, बट हमें पता है एग्जैक्टली कहाँ कहाँ है, तो हम उसके फ्लो को ठीक करेंगे और थोड़ा असाइनमेंट आपको भी देंगे। तो बस यही है हमारी सेकंड एप्लीकेशन। NextJS के अंदर ऑथेंटिकेशन हम सीखेंगे। Authentication one of the best ज़रिया है आपको कभी भी फुल स्टैक एप्लीकेशन सीखनी, क्योंकि यहाँ पे बहुत कॉम्प्लेक्स चीज़ें होती है। एक बार ये आ जाता है तो उसके बाद अगर आपको प्रोडक्ट्स बनाने हैं, कैटेगरीज बनानी है, तो वहाँ पे भी एग्जैक्टली सेम ही काम है। कुछ वैल्यूज़ लेनी है, डेटाबेस में स्टोर करानी है, डेटाबेस से वापस रिट्रीव करानी है, तो साइन अप लॉगिन प्रोसेस में ये सारा काम आपको सीख ही जाते हैं। तो काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है, थोड़ा सा आपकी ब्रेन डॉट ई एक्स ई को तकलीफ पहुँचाएंगे हम, बट उम्मीद करता हूँ आपको बहुत मज़ा आएगा इस एप्लीकेशन के अंदर। कमेंट टारगेट में बिल्कुल कंजूसी ना करें, दिल खोल के यहाँ पे हमें सपोर्ट करें ताकि हम और एप्लीकेशंस आपके लिए ऐसी लाते रहें। तो ये हो गया हमारा डेमो और फिनिश। तो अब हम नेक्स्ट में जाते हैं, नेक्स्ट वीडियो के अंदर, और इस पूरे प्रोजेक्ट को हम सेटअप करते हैं, देखते हैं डायरेक्टरी स्ट्रक्चर्स कैसे रखा जाता है, कैसे डेटा की मॉडलिंग करेंगे, डेटाबेस कनेक्शंस कैसे रखेंगे, कहाँ कहाँ चीज़ों को ध्यान रखेंगे, और NextJS का थोड़ा डॉक्स के साथ अब फेमिलियरिटी बनाते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको काफ़ी मज़ा आएगा इस वीडियो के अंदर, इस सीरीज़ के अंदर। तो बस इतना ही है इस वीडियो के अंदर, छोटा सा वीडियो है क्योंकि बस इंट्रोडक्शन करवाना था। नेक्स्ट वीडियो से फटाफट स्टार्ट करते हैं हम पूरा का पूरा एप्लीकेशन, और थोड़ा सा लंबे वीडियोस होंगे क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कर रहा हूँ कि एप्लीकेशन फटाफट खत्म हो जाए ताकि नेक्स्ट जो अमेजिंग एप्लीकेशन है वो स्टार्ट करें। चलिए मिलते हैं आपसे, चाय तैयार रखिएगा, Code हमारा तैयार है, आ जाइए फटाफट।